नमस्ते भाइयों, Android Buddy में आप सभी का स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम लोग एक बहुत ही यूनिक smartphone का Unboxing करने वाले हैं। नथिंग फोन के बाद किसी फोन को लेकर अगर मार्केट में इतना हाइप बना हुआ है तो वो ये फोन है, और ये फोन है इन्फिनिक्स की तरफ से GT 10 Pro। Indian market में ये फोन लॉन्च हो गया है अंडर ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज। इसका प्राइस है exact nineteen thousand nine ninety nine rupees, लेकिन सिलेक्टेड क्रेडिट कार्ड्स के ऊपर टू थाउजेंड रुपीज का डिस्काउंट है, तो इफेक्टिव जो प्राइस होता है वो है seventeen thousand nine ninety nine या फिर eighteen thousand rupees. Eighteen thousand rupees के अंदर में जो स्पेसिफिकेशन ये फोन प्रोवाइड कर रहा है अंडर ट्वेंटी थाउजेंड प्राइस ब्रैकेट के अंदर और कोई भी कंपनी प्रोवाइड नहीं कर रहा है। साथ ही में अंडर ट्वेंटी थाउजेंड में आने वाला एक और smartphone है जो कि है lava agni 2। उसके साथ भी हम लोग इसको कंपेयर करेंगे क्योंकि उस फोन को लेकर भी बहुत सारे लोग बहुत ज्यादा एक्साइटेड थे। हालांकि उसका जो अवेलेबिलिटी था उसको लेकर थोड़ा सा इशू बन गया था, वरना वो फोन भी काफी अच्छा फोन है अंडर ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज। तो इन दोनों फोन का एक छोटा सा हैंड्स ऑन कंपैरिजन भी दिखाऊंगा मैं इस वीडियो के अंदर। तो चलिए आज इस वीडियो में इसको अनबॉक्स करके हम लोग देख लेते हैं क्या है इतना सारा हाइप, क्या ये फोन इतने सारे हाइप को जस्टिफाई करता भी है कि नहीं, सब कुछ देखेंगे इस वीडियो में। तो चलिए ज्यादा देरी ना करके शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो भाइयों ये है इन्फिनिक्स का GT 10 Pro का बॉक्स पैकेजिंग, जो कुछ इस तरह के बॉक्स में आया है, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं। इस बार का बॉक्स आप लोग देख सकते हैं काफ़ी अमेजिंग बॉक्स यहाँ पे प्रोवाइड किया गया है और काफ़ी प्रीमियम बॉक्स यहाँ पे बनाया गया है। इन्फिनिक्स के दूसरे smartphone के मुकाबले इन्फिनिक्स का पैकेजिंग उतना अच्छा जनरली नहीं होता था, लेकिन इस बार यहाँ पे काफ़ी अमेजिंग पैकेजिंग यहाँ पे दिया गया है। फ्रंट में GT10 बड़े अक्षरों में लिखा गया है GT 10 Pro। पीछे की तरफ देखेंगे यहाँ पे स्पेसिफिकेशन लिखा गया है, MediaTek Dimensity 8050 processor है जो कि एक 6 नैनोमीटर वाला प्रोसेसर है। साथ ही में आप लोगों को full H D plus one twenty hertz वाला 10 बिट एमोलेड पैनल देखने को मिलता है। 108 मेगापिक्सल का ट्रिपल रेयर कैमरा है, 32 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा है, टू फिफ्टी सिक्स जीबी का UFS 3.1 storage आप लोगों को देखने को मिलता है। साथ ही में यहाँ पे फाइव थाउजेंड मिली एम्पियर का बैटरी है, क्लीन एंड प्योर OS देखने को मिलेगा, साथ ही में साइबर मेका डिजाइन के साथ आता है। तो चलिए बॉक्स को ओपन करते हैं। यहाँ पे एक लैच दिया गया है, देख सकते हैं, इसको ऐसे ड्रैग करने पे ही यहाँ पे यहाँ पे फोन बाहर निकल के आ जाता है। बॉक्स को ओपन करने के बाद देख सकते हैं यहाँ पे और एक एनवेलप दिया गया है जिसके अंदर में आउट प्ले द रेस्ट करके लिखा गया है, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं। और इसके अंदर से देखेंगे तो बहुत सारी चीजें आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिलता है, जैसे यहाँ पे आप लोगों को यूजर मैनुअल देखने को मिलता है, साथ ही में वारंटी गाइड भी यहाँ पे दिया गया है। इसके बाद देखेंगे यहाँ पे कुछ स्टिकर्स दिए गए हैं, इन स्टिकर्स को आप अपने smartphone के ऊपर या फिर दूसरे कहीं पे भी यहाँ पे अप्लाई करके शो ऑफ कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे एक और अच्छा चीज़ दिया गया है जो कि है टेम्पर्ड ग्लास। देख सकते हैं यहाँ पे यहाँ पे एक टेम्पर्ड ग्लास दिया गया है। हालांकि जैसे कि मैं देख पा रहा हूँ यहाँ पे फ़ोन के साथ में भी already screen protector pre applied है, फिर भी यहाँ पे एक्स्ट्रा करके एक टेम्पर्ड ग्लास प्रोवाइड कर रहे हैं, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। आपको अलग से टेम्पर्ड ग्लास ढूंढने की ज़रूरत नहीं है। और यहाँ पे कुछ गाइड स्टिकर्स और एप्लीकेशन किट वगैरह आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिलेंगे। और फाइनली यहाँ पे सिम इजेक्टर पिन मिलता है जो कुछ इस तरह का दिखता है। और उसके बाद एक टीपीयू केस भी यहाँ पे मिल जाता है।
ट्रांसपेरेंट टीपीयू केस है, क्योंकि ट्रांसपेरेंट नहीं होगा तो इसका जो डिज़ाइन है साइबर मेकर डिज़ाइन, वो यहाँ पे कैसे आप लोग देख सकते हैं। और इनके बाद यहाँ पे हमारा इन्फिनिक्स का GT10 Pro आता है। यहाँ पे भी कुछ स्पेसिफिकेशंस वगैरह लिखे गए हैं और इसके अंदर से निकालते हैं तो हमारा यहाँ पे Infinix GT10 बाहर आ जाता है, GT10 Pro। और डिज़ाइन देख सकते हैं, बैक का डिज़ाइन काफ़ी खूबसूरत बनाया गया है। देख सकते हैं बहुत ही यूनिक टाइप का लुकिंग डिज़ाइन यहाँ पे बनाया गया है। जितने स्मार्टफोन्स आते हैं ऑलमोस्ट सारे स्मार्टफोन्स का डिज़ाइन 19-20 एक ही टाइप का होता है। तो कुछ अलग डिज़ाइन जब बनाते हैं कंपनी लोग तो वो लोगों को अट्रैक्ट और ज़्यादा करते हैं, जो इस केस में भी हुआ है। काफ़ी अच्छी डिज़ाइन आप लोग देख सकते हैं। यहाँ पे मैं कहना चाहूँगा नथिंग से बहुत ज़्यादा इंस्पायर्ड आप लोग देख सकते हैं। यहाँ पे ट्रांसपेरेंट टाइप का यहाँ पे डिज़ाइन बनाया गया है। डिज़ाइन के बारे में और बात करेंगे, फिलहाल बॉक्स कंटेंट देखते हैं। इसके बाद देखेंगे तो यहाँ पे इन्फिनिक्स का 45 वाट का पावर अडेप्टर देखने को मिलता है, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं। और फाइनली एक right angle USB C cable मिलेगा। इसका भी आप लोगों को काफ़ी, ये भी काफ़ी यूजफुल लगेगा आप लोगों को, गेमिंग करते टाइम भी ये काफ़ी हेल्प करता है। साथ ही में इस, ये जो बैक बॉक्स है इसको आप लोग एज ए स्पीकर, स्पीकर नहीं, एक, एक ऑडियो एनहांसर की तरह आप लोग यूज कर सकते हैं। ये जो चीज़ है, ये चीज़ हमें देखने को मिला था आसूस के एक फ़ोन के अंदर। मैं आसूस ज़ेनफोन नाम मैं भूल गया हूँ, अगर नाम याद आता है मैं यहाँ पे डाल दूंगा। तो उस फोन में भी कुछ इस तरह का नहीं, वहाँ पे एक अलग सा डॉक आता था जिसके अंदर में अगर आप फोन को ऐसे डॉक करके रखते तो स्पीकर का साउंड आउटपुट जो है बढ़ जाता। सिमिलर टाइप का यहाँ पे चीज़ किया गया है। यहाँ पे आप लोग फोन को ऐसे डॉक कर सकते हैं। डॉक करने के बाद जब आप फोन को यूज करेंगे तो यहाँ पे स्पीकर्स के तरह यहाँ पे साउंड आउटपुट और ज़्यादा एनहांस हो जाएगा। हालांकि इसको सेटअप करने के लिए यहाँ पे अलग से सेटअप करना पड़ता है। सेटअप करने के लिए देख सकते हैं इस चीज़ को निकालना पड़ता है और उसके बाद इनको ऐसे फोल्ड कर देना है और उसके बाद आप लोगों को इसको इस तरह से लगा देना है। उसके बाद देख सकते हैं आप लोग फ़ोन को यहाँ पे इस तरह से डॉक कर सकते हैं। डॉक करने के बाद आप लोग यहाँ पे म्यूज़िक का और अच्छे तरीके से एंजॉय कर सकते हैं। साथ ही में यहाँ पे जो यूएसबी केबल है देख सकते हैं, ये राइट एंगल यूएसबी केबल है, इसको भी आप लोग यहाँ से जाकर फिक्स कर सकते हैं। देख सकते हैं कुछ इस तरह से जो है अडेप्टर फिक्स हो जाता है। मैं जल्दी जल्दी में दिखा रहा हूँ, इसको आप लोग अच्छे से फिक्स कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे फ़ोन को चार्जिंग डॉक की तरह भी यूज़ कर सकते हैं। साथ ही में अगर आप लोग म्यूजिक को एंजॉय करना चाहते हैं तो वो भी आप लोग यहाँ पे कर पाएंगे। तो फाइनली ये रहा हमारा फोन। चलिए इसको सेटअप एंड बूट करते हैं और उसके बाद फोन के बारे में हम लोग बात करते हैं। लेकिन उससे पहले फोन का एक फिजिकल ओवरव्यू मैं आप लोगों को दे देता हूँ। अगर राइट साइड में देखेंगे तो यहाँ पे आप लोगों को वॉल्यूम रॉकर्स देखने को मिलेंगे, पावर बटन और वॉल्यूम रॉकर्स है। टॉप साइड में देखेंगे यहाँ पे आप लोगों को सेकेंडरी नॉइस कैंसिलेशन माइक देखने को मिलेगा, साथ ही में डुअल स्टीरियो स्पीकर देखने को मिलता है। बॉटम में देख सकते हैं प्राइमरी स्पीकर है, यहाँ पे टाइप सी का पोर्ट है, प्राइमरी माइक और 3.5 हेडफोन जैक भी है। साइड में देखेंगे तो यहाँ पे आप लोगों को सिम स्लॉट देखने को मिलता है, जिसके अंदर में आप लोगों को हाइब्रिड सिम स्लॉट देखने को मिलेगा। बैक का जो डिजाइन है ये फोन का सबसे ज्यादा अट्रैक्टिव पॉइंट है।
और यहाँ पे देख सकते हैं ये जो डिज़ाइन है, ये डिज़ाइन नहीं है, यहाँ पे एलईडी लाइट भी आप लोगों को देखने को मिलता है, जिसकी मदद से अगर आप लोग यहाँ पे नोटिफिकेशन आता है या फिर कॉल वगैरह आता है तो यहाँ पे आप लोगों को लाइटिंग इफेक्ट देखने को मिलेगा। पीछे में ट्रिपल कैमरा सेटअप भी आप लोग देख सकते हैं, साथ ही में एक सर्कुलर टाइप का फ्लैश दिया गया है और ये सिल्वर कलर में आया है। यहाँ पे एक और कलर आता है इसका ब्लैक कलर। ब्लैक कलर के अंदर ये जो व्हाइट पोर्शन है यहाँ पे ये का, इनका कलर चेंज नहीं होता है, लेकिन अगर इस सिल्वर फोन को अगर आप लोग धूप में लेके जाएंगे तो यहाँ पे ये जो कलर है थोड़ा सा पिंकिश टाइप का कलर में कन्वर्ट हो जाता है। फ्रंट में देखेंगे तो यहाँ पे आप लोगों को 6.7 इंच का डिस्प्ले देखने को मिलता है। और एक चीज मुझे बहुत अच्छा लगा, यहाँ पे जो डिस्प्ले है, डिस्प्ले का बेजल्स आप लोग देख सकते हैं चारों तरफ से एकदम सिमेट्रिकल बेजल्स यूज किए गए हैं। बॉटम का चिन्ह और ऊपर का जो बेजल है देख सकते हैं दोनों ही ऑलमोस्ट सिमिलर है। तो यहाँ पे एक सिमेट्रिकल लुक आ रहा है। अंडर 20,000 के अंदर बहुत ही कम smartphone मिलेंगे जो इस तरह के लुक्स के साथ आते हैं। हालांकि फोन जो है थोड़ा सा वाइड टाइप का लगा मुझे, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं थोड़ा वाइड है। पीछे की तरफ देखेंगे तो और ज्यादा वाइड लगता है, maybe because of its design ये और ज्यादा वाइड लग रहा है। आप लोगों का क्या ख्याल है आप लोग बता सकते हैं। साइड स्क्वायर डिजाइन के साथ आते हैं, यहाँ पे प्लास्टिक फ्रेम यूज किया गया है और पीछे में भी यहाँ पे प्लास्टिक बैक ही यूज किया गया है, यहाँ पे ग्लास नहीं है, ग्लास होता तो और अच्छा होता। और यहाँ पे जो बैक डिजाइन है कुछ कुछ फ्रॉस्टेड मैट टाइप का डिजाइन में आया है। हालांकि इस डिजाइन की वजह से यहाँ पे आपका फिंगरप्रिंट और स्मैजेस तो नहीं आएंगे, लेकिन फ्रॉस्टेड डिजाइन होने के कारण पता नहीं क्यों मुझे ये थोड़ा ज़्यादा ही प्लास्टिकी सा फील हो रहा है। आप लोगों को क्या ख्याल है आप लोग नीचे बता सकते हैं। यहाँ पे ये जो डिज़ाइन है ज़्यादा ही कुछ प्लास्टिकी सा लग रहा है, जैसे लग रहा है कि कोई स्किन जैसा ऊपर में अप्लाई करके रखा है। एक्चुअल जो डिज़ाइन है वो उतना उभर के नहीं आ रहा है in my opinion. Black colour को मैंने देखा है, ब्लैक कलर मुझे लगता है कि थोड़ा और ज़्यादा यहाँ पे बेटर लगता होगा, क्योंकि यहाँ पे सिल्वर कलर कुछ ज़्यादा ही प्लास्टिकी टाइप का लग रहा है। आप लोग क्या बोलते हैं? तो फ़ोन हमारा बूट हो चुका है और बूट होने के बाद देख सकते हैं फ़ोन का डिज़ाइन कैसा है। बूट होने के बाद एक चीज़ मुझे जो सबसे अच्छा लगा, यहाँ पे एकदम ब्लोटवेयर्स बिल्कुल भी नहीं है। इन्फिनिक्स के कुछ ऐप आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिलता है, जिनको भी अगर आप चाहे कुछ कुछ ऐप्स को आप लोग अनइंस्टॉल बहुत ही इजीली कर पाएंगे। देख सकते हैं अनइंस्टॉल का ऑप्शन भी दिया गया है। सिर्फ इन्फिनिक्स के ऐप ही नहीं, गूगल के कुछ ऐप भी है जिनको भी अगर आप चाहे तो अनइंस्टॉल ईजिली कर सकते हैं, यहाँ पे वो ऑप्शन भी दिया गया है। तो बिल्कुल ही क्लीन एंड्रॉयड यूआई मिलता है यहाँ पे आप लोगों को, जो आप लोगों को पहले के इन्फिनिक्स फ़ोन में देखने को नहीं मिलते थे। वहाँ पे बहुत सारे ब्लोटवेयर्स होते थे, बहुत सारे अननेसेसरी नोटिफिकेशन आते थे, जिनसे मैं बहुत ज़्यादा इरिटेट फील करता था। पहले ही मैं फ़ोन आने के बाद उन सबको डिसेबल करता था, तब जाके फ़ोन को मैं यूज़ करता था, लेकिन यहाँ पे वो दिक्कत नहीं है। Phone out of the box यहाँ पे देख सकते हैं XOS 13.1 के साथ आता है, जो कि XOS for GT अलग से बनाया गया है, यानी कि GT series के लिए अलग से XOS बनाया गया है। android जो वर्जन है वो है android 13, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं। फ़ोन के प्रोसेसर के बारे में बात करें तो यहाँ पे आप लोगों को डायमेंसिटी का 8050 प्रोसेसर देखने को मिलता है।
साथ ही में ये जो रैम है, देख सकते हैं यहाँ पे रैम को अगर आप चाहे तो और एट जीबी तक इंक्रीज कर सकते हैं। नॉर्मली आप लोगों को एट जीबी का रैम मिलता है और टू फिफ्टी सिक्स जीबी का इंटरनल स्टोरेज देखने को मिलता है। साथ ही में 5000 मिली एम्पियर का बैटरी यहाँ पे है। कैमरा सेटअप के बारे में बात करें तो यहाँ पे ट्रिपल रेयर कैमरा सेटअप दिया गया है, जिनमें से मेन सेंसर है 108 मेगापिक्सल का, साथ ही में डेप्थ सेंसर और मैक्रो कैमरा यहाँ पे दिया गया है, जो उतना यूजफुल मुझे नहीं लगा है। इस प्राइस पॉइंट में एक अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा दे देते तो और अच्छा हो सकता था, क्योंकि इस प्राइस पॉइंट में हम लोग ultra wide angle camera expect कर ही सकते हैं, लेकिन आजकल के मोस्टली smartphone के अंदर ये ultra wide angle camera obsolete कर दिया जा रहा है, स्पेशली इस प्राइस रेंज के अंदर। पता नहीं क्यों, पहले थर्टीन फोर्टीन थाउजेंड रुपीज़ के अंदर में भी अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा मिल जाता था, लेकिन अभी ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ से भी ये अल्ट्रा वाइड कैमरा गायब हो रहा है, जो मेरे ख्याल से फिर से लौट के आना चाहिए। इस फोन के अंदर इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर भी आप लोगों को मिलता है, तो इसको मैंने ऑलरेडी सेटअप कर लिया है और फिंगरप्रिंट सेंसर काफ़ी अच्छे से काम करता है, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं बहुत ही क्विकली अनलॉक करता है। सुपर एमोलेड डिस्प्ले है, फुल एच रेजोल्यूशन है। तो चलिए इसको एक टेस्ट कर लेते हैं एक वीडियो प्ले करके। डिस्प्ले रेजोल्यूशन में आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे अप टू फोर के एच डी आर वीडियो आप लोग सिक्सटी एफ पी एस में प्ले कर सकते हैं और डिस्प्ले क्वालिटी आप लोग देख सकते हैं काफ़ी अच्छा है। साथ ही में ये सिमेट्रिकल बेजल्स होने के कारण डिस्प्ले में व्यूइंग एक्सपीरियंस काफ़ी अच्छा होने वाला है आप लोगों का। साथ ही में देख सकते हैं यहाँ पे व्यूइंग एंगल देख सकते हैं, काफ़ी अच्छा व्यूइंग एंगल आप लोगों को मिलेगा यहाँ पे। ओवरऑल इस प्राइस पॉइंट में काफ़ी अच्छा एक पैनल यहाँ पे दिया है इन्फिनिक्स वालों ने। साथ ही में जो 120 ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है देख सकते हैं, उसके वजह से कितना स्मूथ और फ्लूइड जैसा लग रहा है यहाँ पे। चलिए इसका एक ऑडियो टेस्ट सुन लेते हैं, डुअल स्टीरियो स्पीकर से कैसा ऑडियो आउटपुट आप लोग यहाँ पे एक्सपेक्ट कर सकते हैं।
Trolling, you know where they hide. Mm. Your love's a little heavy, you're touching me. To let you know that you're in love with a ghost. So pack up your bags and run.
Audio output काफ़ी अच्छा है, जैसे कि आप लोगों ने देखा स्टीरियो स्पीकर्स होने के कारण काफ़ी फुलर साउंड यहाँ पे सुनने को मिल रहा है। कैमरे के बारे में बात करें तो यहाँ पे ट्रिपल कैमरा सेटअप रेयर में दिया गया है, जिसका, जिसके स्पेसिफिकेशन मैंने आप लोगों को ऑलरेडी बता चुका हूँ, फिर भी एक बार बता देता हूँ। 108 मेगापिक्सल का मेन सेंसर मिलेगा, बाकी दो जो सेंसर है वो यूजलेस सेंसर है, उनसे कोई भी काम नहीं होता है। डेप्थ और मैक्रो सेंसर यहाँ पे दिया गया है, तो उनके बारे में बात ना ही करें तो अच्छा है। फ्रंट में देखेंगे यहाँ पे 32 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा मिलता है और साथ ही में यहाँ पे सेल्फी फ्लैश भी आप लोगों को देखने को मिलता है। फोटो क्वालिटी के बारे में बात करें, जो फोटोज मैंने कैप्चर किया है डे लाइट में काफी डिसेंट फोटो यहाँ पे कैप्चर हो पा रहा है। डायनामिक रेंज थोड़ा सा और इंप्रूव यहाँ पे हो सकता था ऐसा मुझे लगता है। बाकी ओवरऑल फोटो में डिटेल्स और फोटो में ओवरऑल कलर बैलेंस काफी अच्छा लगा मुझे। इस प्राइस पॉइंट में जितने भी फोन्स आप लोगों को मिलता है सिमिलर टाइप का आउटपुट आप लोगों को यहाँ मिलेगा। अगर आप लोग कैमरे के हिसाब से भी इस फोन को परचेस करना चाहते हैं तो भी आप लोग परचेस कर सकते हैं और फ्रंट कैमरे से भी आप लोग काफी अच्छे फोटोज कैप्चर कर सकते हैं। एक ही डाउन पॉइंट है यहाँ पे, अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा यहाँ पे दे देते तो और अच्छा होता। बाकी यहाँ पे मेन जो कैमरा है वो काफी अच्छा काम करता है।
वीडियो क्वालिटी के बारे में बात करें तो फ्रंट से आप लोग टू के वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं, जो आप लोग इस प्राइस पॉइंट में किसी भी दूसरे ब्रांड या यानी कि चाइनीज़ ब्रांड्स में नहीं देख पाएंगे। मैक्सिमम टेन एटी वीडियो आप लोग देख पाएंगे और रियर कैमरे से मैक्सिमम फोर के वीडियो आप लोग रिकॉर्ड कर सकते हैं। इसके अलावा भी ten eighty sixty F P S, ten eighty thirty F P S में आप लोग वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। लेकिन फोर के या टू के में वीडियो रिकॉर्ड करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं वीडियो में स्टेबलाइजेशन आप लोगों को देखने को नहीं मिलेगा। वीडियो सैंपल आप लोग यहाँ पे देख लीजिए।
रियर कैमरे से रिकॉर्ड हो रहा है वीडियो, मैक्सिमम रेजोल्यूशन पे 4K में वीडियो रिकॉर्ड हो रहा है, लेकिन कोई भी स्टेबलाइजेशन नहीं है जैसे कि आप लोग देख सकते हैं। साथ ही में यहाँ पे ten eighty P sixty F P S में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं, लेकिन वहाँ पे भी आप लोगों को कोई स्टेबलाइजेशन देखने को नहीं मिलेगा।
अगर वीडियो में स्टेबलाइजेशन चाहिए तो आप लोग ten eighty P thirty F P S में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं।
ये रेयर कैमरे का वीडियो है, स्टेबलाइजेशन के साथ रिकॉर्ड हो रहा है ten eighty P thirty F P S में, लेकिन मैक्सिमम टू के में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं आप लोग। टू के का वीडियो क्वालिटी अभी दिखाता हूँ आप लोगों को, लेकिन फिलहाल विथ स्टेबलाइजेशन कैसा वीडियो क्वालिटी होगा आप लोग देख सकते हैं। ऑडियो भी इसके डायरेक्टली इंटरनल माइक्रोफोन से आ रहा है, तो ऑडियो क्वालिटी भी आप लोग चेकआउट कर सकते हैं। तो भाइयों ये जो वीडियो आप लोग देख पा रहे हैं ये वीडियो रिकॉर्ड हो रहा है टू के में और यहाँ पे वीडियो स्टेबलाइजेशन नहीं है, तो स्टेबिलिटी कैसा है आप लोग देख सकते हैं। और साथ ही में ऑडियो भी इसके इंटरनल माइक्रोफोन से आ रहा है, तो ऑडियो क्वालिटी भी आप लोग चेकआउट कर सकते हैं। ये वीडियो अभी रिकॉर्ड कर रहा हूँ विथ स्टेबलाइजेशन, लेकिन स्टेबलाइजेशन ऑन करने के बाद काफ़ी ज़्यादा क्रॉप हो चुका है वीडियो। ऑडियो भी डायरेक्टली इंटरनल माइक्रोफोन से आ रहा है और maximum ten eighty P thirty F P S ही आप लोग रिकॉर्ड कर पाएंगे अगर आप लोग विथ स्टेबलाइजेशन वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं तो ओवरऑल क्वालिटी कुछ ऐसा मिलेगा।
गेमिंग के बारे में बात करें तो मेनली गेमिंग के लिए ही फ़ोन बनाया गया है, गेमिंग टाइप का फ़ोन है जो प्रोसेसर के साथ आ रहा है। इस प्राइस पॉइंट में दूसरे कोई भी फ़ोन प्रोवाइड नहीं कर रहा है। काफ़ी अच्छा प्रोसेसर है, काफ़ी केपेबल प्रोसेसर है, काफ़ी अच्छा गेमिंग करा के देगा आप लोगों को। अंडर ट्वेंटी थाउजेंड बजट के अंदर आप लोग गेमिंग फ़ोन लेना चाहते हैं तो आंख बंद करके आप लोग इस फोन को परचेस कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत यहाँ पे नहीं आएगा। अब अगर बात करें आप लोग सिर्फ गेमिंग के लिए नहीं, एक इन जनरल फ़ोन ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं और अगर आप लोग इन दोनों फ़ोन्स में से कंफ्यूज हो रहे हैं कि कौन सा फ़ोन आपको लेना चाहिए, ये है इन्फिनिक्स का GT ten pro और ये है lava agni 2। तो यहाँ पे दोनों ही फ़ोन दोनों अलग-अलग सेगमेंट को केटर करते हैं। एक यहाँ पे गेमिंग सेगमेंट को केटर करता है, जबकि यहाँ पे दूसरा जो प्रीमियम लुकिंग smartphone है उसको यहाँ पे केटर करता है। अगर आप लोग इन दोनों फोन्स में से मुझे पूछे कि कौन सा फ़ोन ज़्यादा प्रीमियम लगता है तो डेफिनेटली मैं यहाँ पे lava agni 2 को पिक करूंगा, क्योंकि यहाँ पे आप लोगों को कर्व डिज़ाइन के साथ फ़ोन देखने को मिलता है। साइड देख सकते हैं, साइड में यहाँ पे कर्व डिस्प्ले दिया गया है। हालांकि हो सकता है आप लोग कर्व डिज़ाइन पसंद ना करें, लेकिन कर्व डिज़ाइन होने के कारण यहाँ पे थोड़ा सा ज़्यादा प्रीमियम लगता है और आप में से बहुत सारे लोग मुझसे एग्री भी करेंगे। दोनों ही फोन में यहाँ पे सुपर एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलता है और डिस्प्ले क्वालिटी के बारे में बात करें दोनों का ही काफ़ी अच्छा डिस्प्ले है। हालांकि lava agni 2 में ज़्यादा सैचुरेटेड कलर्स आप लोगों को देखने को मिलते हैं, तो अगर आप लोग ज़्यादा सैचुरेटेड वाले डिस्प्ले देखना पसंद करते हैं तो यहाँ पे आप लोगों को lava agni 2 पसंद आएगा। लेकिन एक न्यूट्रल से अगर आप लोग डिस्प्ले पसंद करते हैं तो उस केस में आपको इन्फिनिक्स का GT ten pro भी डिसअपॉइंट नहीं करेगा। दोनों ही फोन में आप लोगों को वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिलेगा, तो रिफ्रेश रेट में भी हमें कोई दिक्कत नहीं है। चलिए एक वीडियो प्ले करके यहाँ पे आपको डिफरेंस समझा देते हैं। तो यहाँ पे डिस्प्ले देख सकते हैं, दोनों का ही काफ़ी अच्छा डिस्प्ले है। हालाँकि यहाँ पे क्लोजली नोटिस करेंगे तो यहाँ पे lava agni 2 में ज़्यादा सैचुरेटेड कलर्स आप लोगों को देखने को मिल रहे हैं, लेकिन थोड़ा सा न्यूट्रल टाइप का कलर देखने को मिल रहा है Infinix GT 10 Pro में। ऐसा नहीं है कि GT 10 Pro का डिस्प्ले बहुत ज़्यादा खराब है, एक्चुअली ये lava agni 2 का फ़ोन जो है थोड़ा ज़्यादा ही सैचुरेटेड लगता है, ऐसा मुझे पर्सनली लगता है। ये न्यूट्रल सा डिस्प्ले काफ़ी अच्छा लगेगा आप लोगों को Infinix GT 10 Pro में जो यूज़ किया गया है। ऑडियो क्वालिटी के बारे में बात करें तो ऑडियो का कोई कंपैरिजन नहीं बनता है, क्योंकि यहाँ पे आप लोगों को सिंगल स्पीकर देखने को मिलता है। lava agni 2 में आप लोगों को डुअल स्टीरियो स्पीकर्स नहीं दिए गए हैं, जबकि यहाँ पे डुअल स्टीरियो स्पीकर्स है, तो ऑब्वियसली यहाँ पे इन्फिनिक्स का ऑडियो क्वालिटी जो है बेटर आप लोगों को देखने को मिलेगा। बैक का डिजाइन अगर आप लोग देखेंगे तो यहाँ पे डिजाइन पूरा आपके ऊपर डिपेंड करता है कि कौन सा डिजाइन आपको ज़्यादा पसंद आता है। ये थोड़ा गेमर्स लोगों को ज़्यादा पसंद आएगा या फिर यंगस्टर्स को ज़्यादा पसंद आएंगे, जबकि ये सभी लोगों को ऑलमोस्ट पसंद आ सकते हैं। अगर आप लोग यंगस्टर है तो भी आप लोग यूज़ कर सकते हैं, अगर आप लोग ऑफिस गोअर है तो भी आप लोग इसको यूज़ कर सकते हैं। लेकिन अगर आप लोग एक वर्किंग प्रोफेशनल है तो आप लोगों के लिए ये फ़ोन थोड़ा ज़्यादा ही फ्लैशी लग सकता है। तो उस केस में आप लोग इन दोनों फ़ोन्स में से जैसा आपको पसंद आ रहा है आप चॉइस कर सकते हैं, ये आपके ऊपर पूरा डिपेंड करता है। हालांकि इसका कर्व डिज़ाइन होने के कारण यहाँ पे ग्रिपिंग में ईजी होता है। ये स्क्वायर शेप में होने के कारण और थोड़ा सा वाइड टाइप का होने के कारण ग्रिप करने में थोड़ा दिक्कत होता है। बहुत देर तक हाथ में ऐसे ग्रिप करने पे हाथ पे थोड़ा सा प्रेशर बनता है। परफॉर्मेंस के बारे में बात करें तो हैंड्स डाउन यहाँ पे Infinix का GT 10 Pro winner है, क्योंकि यहाँ पे आप लोगों को देखने को मिलता है डायमेंसिटी का 8050 प्रोसेसर जो बेटर है इन्फिनिक्स के 7050 प्रोसेसर से। इस फोन में आप लोगों को 5000 मिली एम्पियर का बैटरी मिलेगा, जबकि lava agni 2 में आप लोगों को देखने को मिलेगा 4700 मिली एम्पियर का बैटरी, जबकि यहाँ पे आप लोगों को फास्टर चार्जिंग दिया गया है, 66 वाट का फास्टर चार्जिंग है। यहाँ पे आप लोग अप टू 45 वाट से फास्ट चार्जिंग कर पाएंगे। बहुत ज़्यादा कुछ डिफरेंस नहीं है, लेकिन क्योंकि यहाँ पे स्मॉलर बैटरी है और साथ ही में फास्ट चार्जिंग है तो आपका ये फ़ोन जल्दी से जल्दी चार्ज होगा 0 से 100%। कैमरा सेटअप के बारे में बात करें तो यहाँ पे कैमरा सेटअप देख सकते हैं, यहाँ पे भी ट्रिपल कैमरा सेटअप है और यहाँ पे भी ट्रिपल कैमरा सेटअप है। यहाँ पे 108 मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर है और यहाँ पे 50 मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर दिया गया है। 50 मेगापिक्सल का मतलब ये नहीं है कि इसका खराब सेंसर है, इसका सेंसर भी काफ़ी अच्छा है। दोनों का जो फोटो कंपैरिजन है उसको मैं एक अलग वीडियो के लिए रखता हूँ, वहां पे आप लोग डिटेल में देख पाएंगे दोनों में से किसका photo quality video quality better आप लोगों को देखने को मिलता है। फिलहाल स्पेक्स के बारे में बात करें तो यहाँ पे एक अपर हैंड मिलता है, क्योंकि यहाँ पे आप लोगों को अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस देखने को मिलता है, जो कि यहाँ पे आप लोगों को देखने को नहीं मिलता है। फ्रंट कैमरे के बारे में बात करें तो यहाँ पे 32 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा मिलता है आप लोगों को Infinix GT 10 Pro में, जबकि lava agni 2 में आप लोगों को 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा दिया गया है। और यहाँ पे बैक पैनल के बारे में और एक चीज़ बताना चाहूँगा, यहाँ पे lava agni 2 में आप लोगों को ग्लास बैक देखने को मिलता है, जबकि यहाँ पे आप लोगों को प्लास्टिक बैक ही देखने को मिलता है। Lava Agni 2 में यहाँ पे ग्लॉसी डिजाइन आप लोग देख सकते हैं, हालांकि ये ग्लॉसी डिजाइन नहीं है, ये मैट फिनिश के साथ आता है। इसके ऊपर मैंने एक प्रोटेक्टर अप्लाई किया है ताकि यहाँ पे स्क्रैचेस वगैरह ना आए, उसके वजह से यहाँ पे ये ग्लॉसी डिजाइन में लग रहा है। यूआई के बारे में बात करें, दोनों में ही android 13 यूआई आप यूआई के बारे में बात करें, दोनों में ही android 13 आप लोगों को देखने को मिलता है। Lava Agni 2 में आप लोगों को स्टॉक android देखने को मिलता है, जबकि इन्फिनिक्स में आप लोगों को XOS देखने को मिलता है, जो कि थोड़ा सा कस्टमाइज OS है। और Lava Agni 2 में यहाँ पे एकदम स्टॉक android जैसा फीचर आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो इन्फिनिक्स का XOS होने के कारण यहाँ पे थोड़ा ज़्यादा फीचर्स आप लोगों को देखने को मिलेंगे। लावा में उतने ज़्यादा फीचर्स नहीं मिलेंगे, लेकिन कुछ कुछ यूजफुल फीचर्स मिलेंगे आप लोगों को, जैसे कॉल रिकॉर्डिंग फीचर, वीडियो को बैकग्राउंड में प्ले करना। और डुअल ऐप के नाम पे यहाँ पे सिर्फ व्हाट्सएप का ही डुअल ऐप होता है, जबकि यहाँ पे बाकी सारे ऐप का भी डुअल। तो ये फीचर्स डिफरेंस आप लोग यहाँ पे इन दोनों फोन के अंदर देखने को मिलेंगे। तो ओवरऑल सब कुछ मिला के दोनों ही फोन अलग-अलग सेगमेंट को केटर करते हैं, जैसे मैंने पहले ही बताया। गेमर्स अगर आप लोग हैं, अगर आप लोग गेमिंग करते हैं तो नो डाउट आप लोग डेफिनेटली इस फोन को परचेस कर सकते हैं। इसमें आप लोगों को बेस्ट परफॉर्मेंस मिलेगा इन दोनों फोन के अंदर में। वहीं पे अगर आप लोग गेमिंग उतना ज्यादा नहीं करते, अगर आप लोग एक प्रोफेशनल है, अगर आप लोग ऑफिस गोअर है, तो उस केस में अगर आप लोग प्रीमियम लुकिंग smartphone परचेस करने की सोच रहे हैं तो इस फोन को आप लोग देख सकते हैं। Lava Agni 2 का लुक्स काफी प्रीमियम है। अगर आप लोग हाथ में लेके यूज करेंगे डेफिनेटली लोग पूछेंगे कौन सा फोन है, क्योंकि इसका कर्व डिस्प्ले होने के कारण काफी ज्यादा प्रीमियम यहाँ पे लगता है। तो बेसिकली यही डिफरेंस है, ज्यादा कुछ डिफरेंस नहीं है। दो बिल्कुल ही अलग-अलग फोन है, लेकिन सिमिलर प्राइस पॉइंट के अंदर आ रहे हैं। अगर आप लोग Infinix GT 10 Pro का डिजाइन अच्छा लगता है तो डेफिनेटली आप लोग इस फोन को परचेस कर सकते हैं। इसमें आप लोग को मोस्टली वैल्यू फॉर मनी देखने को मिलेगा। Lava Agni 2 में प्रीमियम डिजाइन, प्रीमियम लुक्स के साथ में काफी अच्छा स्पेसिफिकेशन मिल रहा है। तो अगर आप लोग एक कर्व डिस्प्ले वाला फोन चाहते हैं तो डेफिनेटली अंडर 20,000 में Lava Agni 2 भी काफी अच्छा फोन है। तो उम्मीद है भाई ये छोटा सा कंपैरिजन वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक करना ना भूलें, साथ ही में शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। मैं मिलता हूं आप लोगों से अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय और आपका दिन शुभ हो।